नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल Kaushalya's Desi Kitchen में हार्दिक स्वागत है। आज मैं एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ, Sam Ka Bij Ka Sabji बनाने का रेसिपी। इसे बनाना बेहद आसान है और ये बेहद ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो आप हमारे वीडियो अंत तक देखते रहिए। इसके लिए चाहिए सीम। सीम हमने बड़े साइज का लिया है। अब हम इसका बीज को निकाल लेंगे। इसका खाने का टेस्ट जो है ये राजमा जैसा लगता है बिल्कुल, और दिखता भी है उसी तरह से ये। तो इसका बीज हम निकाल लेंगे। ये देखिए है ना बड़ा बड़ा। तो और एक निकाल कर आपको दिखाते हैं। ये बहुत ही अच्छा कलरफुल दिखता है। ये देखिए बड़ा बड़ा सा इसका बीज है। सारे बीज को हम निकाल लेंगे एक साथ। निकाल लिया हमने, करीबन आधे किलो है ये। अब हम आलू लेंगे दो उबला हुआ, इसी के साथ लेंगे दो प्याज बड़े और तीन टमाटर ग्रेवी के लिए, दो चम्मच धनिया, एक चम्मच पीला सरसों, एक चम्मच जीरा, एक पोठा लहसुन, पाँच फोड़न, गोलकी एक चम्मच, अदरक। मसाले को हमने पीस लिया, खड़े मसाले। अब हम कढ़ाई में डाल देंगे बीज को। इसका टेस्ट बिल्कुल राजमा जैसा लगता है। इसी में डाल देंगे पानी और इसे हल्का सा उबालेंगे। इसी में डाल देंगे नमक कि सारे बीज में नमक चला जाए। डाल दिया है हमने और इसके बाद हम ढक्कन लगा देंगे कि ये उबल जाए। ये देखिए चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि इसका कलर जो है बिल्कुल चेंज हो चुका है और ये उबल चुका है। ये देखिए चेक कर लेते हैं। ये देखिए ये उबल चुका है। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे रेसिपी को लाइक करें और सब में शेयर करें कि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाएगा। इसे निकाल लेते हैं एक बर्तन में और पानी को फेंक देंगे। पानी हम यूज नहीं करेंगे। इसी में डालेंगे अब हम तेल सरसों का।
तेल हमने डाल दिया है। गरम हो जाए तो पाँच फोड़न को हमने डाल दिया है और थोड़ी सी लहसुन और इसी में डालेंगे दो हरी मिर्च। ये हमने अलग से हरी मिर्च डाल दिया है और प्याज डाल देंगे कटा हुआ और इसे चला लेंगे। इसे चलाते रहेंगे कि ये जले ना। अब हम इसमें डालेंगे एक कप गाजर कटा हुआ। आप अपने पसंद का सब्ज़ी इसमें डाल सकते हैं। चला लेंगे इसे। अभी ठंडा का मौसम है और सीम का सीजन है। ये हमने उबाला था बीज, वो हम डालेंगे इसमें। इसका टेस्ट खाने में बिल्कुल राजमा जैसा लगता है। इसे चला लेंगे। दोस्तों, अगर आपने हमारा राजमा चावल बनाने का रेसिपी नहीं देखा है तो आई बटन पर उसका लिंक दिया हुआ है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। टमाटर भी हमने डाल दिया है और इसी में मिला लेंगे इसे। चलाते रहेंगे। और उबला हुआ आलू भी हमने डाल दिया है, इसे भी चला लेंगे अच्छे से। सारे सब्जी हमने मिक्स कर दिया है और इसी में हल्दी डाल देंगे और इसके बाद हम डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। इसे भी मिला लेंगे, टमाटर हमारा गल जाए। अब हम इसमें डालेंगे, इसी के साथ हमने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। इसे भी मिला लेंगे। चलाते रहेंगे कि ये जले ना। चूल्हे को हमने मीडियम ही रखा है और पिसे हुए मसाले इसमें डाल देंगे। आप अगर गुंडी मसाले खाते हैं तो पहले से ही थोड़ी सी पानी में भिगो कर रख दें कि मसाले अच्छे से फूल जाए। इसे चला लेते हैं, मसाला हमारा जले नहीं। अब इसमें हम डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा तीखा कर सकते हैं। कस्तूरी मेथी हमने एक चम्मच मसल कर डाल दिया है, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इसका। अगर आपके पास हरी मेथी है तो वो भी आप डाल सकते हैं, हरा प्याज है तो वो भी आप डाल सकते हैं इसमें। थोड़ा सा पानी डाल लेंगे, मिक्स कर लेंगे अच्छे से मसाले को।
अच्छे से। थोड़ा सा और पानी डाल देते हैं। आप इसे चावल के साथ या रोटी के साथ खा सकते हैं, बेहद ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब इसमें हमने डाल दिया है गरम मसाले। आप सब्जी मसाले भी इसमें डाल सकते हैं। चला लेंगे अच्छे से, ढक्कन लगा देते हैं। ये देखिए सब्जी हमारा बिल्कुल गाढ़ा हो चुका है। इसमें थोड़ा सा हरी धनिया डाल देते हैं, चला लेंगे। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है ये। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया बना है ये, बहुत ज़्यादा टेस्टी। तो चलिए इसे हम परोसते हैं। आप देख सकते हैं कि कितना टेस्टी ये बना है। गाजर डालने के बाद ये और ही ज़्यादा टेस्टी बन जाता है। दोस्तों, अगर आपको हमारा रेसिपी पसंद आए तो हमारे रेसिपी को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ये देखिए कितना बढ़िया बन चुका है। आप इसे रोटी के साथ, चावल के साथ खा सकते हैं। ये बेहद ज़्यादा टेस्टी लगता है। पराठे के साथ भी आप खा सकते हैं। तो फिर से मिलती हूँ एक नए रेसिपी के साथ।